इसराइल को हमास के हमले से बचा पाने में खुफिया एजेंसी मोसाद पूरी तरह नाकाम रही। अब पछतावे का आंसू बहाने की जगह वो एक्शन मोड में है। हमास पर हमले बढ़ाने और अपने बंधक नागरिकों को छुड़ाने के लिए मोसाद ने ऑपरेशन शुरू कर दिया। मोसाद ने हमास के संपूर्ण विनाश के ऑपरेशन को नाम दिया है प्लान फाइव।
इसराइल की खुफिया एजेंसी के टॉप एजेंट्स फेल। इसराइल की घरेलू सुरक्षा वाली एजेंसी शिन बेट फेल। इसराइल का डिफेंस फोर्स यानी I D F fail. Israel की इन एजेंसियों के खुफिया एजेंट और मुखबिर न सिर्फ फिलिस्तीनी आतंकवादी समूहों में हैं, बल्कि लेबनान, ईरान, सीरिया और यहां तक कि दुनिया का कोई ऐसा कोना नहीं है जहां पर इसराइल की खुफिया एजेंसी के टॉप एजेंट्स की मौजूदगी ना हो। इसराइल को खतरे से बचाने के लिए सटीक जानकारी ही नहीं बल्कि अपने दुश्मनों के घर में घुसकर हत्या कर चुकी है। लेकिन इस बार जब हमास हमले पर उतरा तो मोसाद को, शिन बेट को, I D F को भनक तक नहीं लगी। जल, थल, नभ, हमास ने इसराइल के इतिहास में विध्वंस और विनाश की नई स्क्रिप्ट लिख दी और इसराइल की तमाम खुफिया एजेंसियां मुंह ताकती रह गईं। सवाल है, हमास के हमले के पहले सूचना जुटाने में कैसे फेल हो गई तेज तर्रार मोसाद? शिन बेट को क्यों नहीं हुआ हमास के हमले का अंदेशा? I D F क्यों वक्त रहते हमास के खतरे को भांप नहीं पाया? इन सारे सवालों का जवाब डिटेल में आपको दिखाएंगे, लेकिन इसराइल में जो हुआ है उसने कई ऐसे सवाल खड़े कर दिए हैं जिसका जवाब जानना बहुत जरूरी है।
israel की खुफिया एजेंसियों की नाकामी के बाद काम खत्म नहीं हुआ, बल्कि शुरू हो गया है। लिहाजा सवाल उठ रहे हैं कि मोसाद हमास से इज़राइल के खिलाफ किए हमले का बदला कैसे लेगा। मोसाद इस वक्त किस तरह की रणनीति पर काम कर रहा है? बंधकों को गाजा से छुड़वाने के लिए मोसाद ने कौन सा नया प्लान तैयार किया है? हमास के खिलाफ इज़राइल के हर एक्शन की बारीक बातें आपको दिखाएं। उसके पहले इज़राइल के जासूसी सिस्टम को समझना जरूरी है, क्योंकि सवाल उसी पर उठ रहे हैं। इज़राइल के तीन बड़े खुफिया संगठन अमन, शिनबेट और मोसाद हैं। इनमें से मोसाद के भी दो काउंटर टेररिज्म यूनिट हैं। पहली यूनिट है मेटसाडा, जो दुश्मन पर हमला करती है, जबकि दूसरी कीडोन। इसका काम गुप्त ही रखा गया है, लेकिन मोटे तौर पर यह आतंकियों के खिलाफ कार्रवाई करती है। मेटसाडा की भी अपनी अलग यूनिट्स हैं। खुफिया जानकारी संबंधित अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी, मजबूत सीमा पर सुरक्षा कैमरे, अत्याधुनिक thermal imaging, motion sensor, border पर आधुनिक फेंसिंग। बावजूद इसके हमास इज़राइल में घुसा और मौत का तांडव मचा दिया। टाइम्स ऑफ इज़राइल की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि हाल के सालों में इज़राइल के डिफेंस फोर्स यानी I D F ने यह मान लिया था कि हमास इज़राइल पर बड़े हमले नहीं कर सकता है, क्योंकि उसे इज़राइल की ताकत का अंदाजा है और रिएक्शन के डर से वो ऐसा नहीं करेगा। लेकिन हुआ उल्टा, I D F का अनुमान एकदम गलत निकला। नतीजा सामने है, इज़राइल और हमास के बीच बमों की बरसात हो रही है। गाजा की तबाह इमारतें बता रही हैं कि इज़राइल अपने ऊपर हुए हमले का सूद समेत बदला ले रहा है। हमास की धरती पर इस समय सिर्फ मलबा ही नजर आ रहा है। इज़राइल पर हुए हमलों और मौतों ने मोसाद की विश्वसनीयता को बड़ा झटका दिया है। हमले के बाद हर कोई उन्नीस सौ तिहत्तर के योम किपुर युद्ध की विफलताओं के बारे में बात कर रहा है, लेकिन अब की बार का हमला योम किपुर युद्ध की विफलता जैसा नहीं है, बल्कि ये और भी गंभीर है। उन्नीस सौ तिहत्तर में खुफिया एजेंसी को सब पता था और लीडरशिप ने भी समय पर फैसला लिया था। यह अलग बात है कि फिर भी नतीजा बहुत भयावह निकला, लेकिन यह कहना मुश्किल है कि तब कोई खुफिया जानकारी नहीं थी। इसके ठीक उल्टा इस बार हमले की कोई खुफिया जानकारी थी ही नहीं। और जब कोई खुफिया जानकारी नहीं होती है तो राजनीतिक नेतृत्व निर्णय ले भी तो क्या और कैसे। अब सवाल है कि मोसाद का अगला प्लान क्या है। मोसाद हमास की तबाही के लिए कौन सी रणनीति पर काम कर रहा है? और इससे भी बड़ा सवाल यह है कि मोसाद इजरायली नागरिकों को हमास की गिरफ्त से कैसे छुड़ाएगा।